सब्सक्राइब कर दो हमारे रिट्यूब चैनल जीपी एडवाइस और दबा दो इस बेल एकन को लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए दोस्तो जैसे कि आप सब्सक्राइब को पता है कि कल HRT मिनिस्टर ने एक वीडियो के जरी बताया था कि जो CBSC क्लास 10 और 12 के बच्चे पर बोर्ट एक्जाम है वो 1 जुलाई से लेकि 15 जुलाई तक होगे जैसे कल यह न्यूस जाई तो बॉस्तो जो कोशन था वो डाउट में कनवर्ट हो गया क्योंकि सब के मन में कोशन आ रहा था कि 15 जुलाई तक तो बोर्ट एक्जाम कम्प्लीट होगे उसके बाद में क्या रिजल्ट आएगा पॉस्तों को इस ट्राइप की डाउट हो रहे थे इस्टोंट की कॉल भी आए तो आज की वीडियो के अंदर जो आपको डाउट है वो मैं क्लियर करने पूरी कोशिस करूँगा और आपको गैरंटी देता हूँ वीडियो देखने ब क्लास 12 का उसके बाद में आएगा क्लास 12 का साइंस है मेडिकल है नौ मेडिकल है उनका अलग आएगा कॉमर्स का अलग आएगा डेली रिजल्ट मतलब सभी स्ट्रेंट का रिजल्ट एक साथ नहीं आएगा जैसे क्लास 10 की कॉपी चेकिंग कंप्रीट होती है उसके बाद मे तो उसका result आएगा बर जो बाकी class 10 के students है उनका exam जैसे उनकी copy checking होगी उसके बाद में आ जाएगा expect किया जाएगा कि माई की ending या फिर जून के second week थरड़ वीक तक आ जाएगा कोई fix date आई नहीं class 10 वालों के लिए लेकिन expect किया जा रहा है अब आपने बात करते class 12 students के लिए तो guys देखो class 12 का result है वो आएगा तो 15 जुलाई के बाद में क्योंकि class 12 के कई सारे addition subject है जिनके exam रहे है और commerce वालों का main subject है जिसका exam रहा है तो इनका exam का result है वो तो आएगा 15 जुलाई के बाद में लेकिन gap रहेगा science, medical और commerce दीनों के बीच में थोड़ा थोड़ा gap रहेगा क्योंकि guys science वालों के लिए तो addition subject है लेकिन जो दूसरा commerce है उनका main है main subject की copy checking में time लगता है जबकि addition subject की copy checking में कम time लगता है अब आप में बहुत से strength पुछे कि क्यों देखो guys simple कारण है main subject हर किसे strength के पास में होते है तो ज्यादा strengths होगे तो copy checking में ज्यादा time लगेगा जबकि addition subject होते हैं वो कम strengths के पास में होते है तो उसके नदर कम time लगता है और result जल्दी आ जाता है तो guys ending में आप सभी को clear एक बास बताता हूँ कि जो आपका result है class 10th वालों का वो तो जुलाई से पहले आ जाएगा लेकिन जो class 12th का result है वो जुलाई के बाद में ही आएगा अगर आप में कोई strength हो रही कि हम admission कब लेगे colleges के अंदर कब हम college के preparation करेगे entrance exam अगरा कि तो guys answer मतलो इस बार जो entrance exam है colleges के वो स्तंबर से start होगे आपको कोई भी problem ना हो इसलिए पूरा education department आपके लिए अच्छे सच्छे decision ले रहा है आपको future का पूरा security दी जा रही है इसलिए आप answer मतलो confusion है जो scheme पे contact number है जादा doubt है तो comment section खालिए comment करके पूछ लो वीडियो में कहीगी बाते अगर आपको सही लेगे तो प्लीज हमें fans से वीडियो शेयर करें जिससे उनका भी doubt clear हो सके अगर आप हमारे सेनम पे नए आयो तो प्लीज हमारे सेनम को subscribe कर लेना जिससे next time आप सभी के मर में कोई doubt आये तो मैं उस doubt को जल्दी-जल्दी clear कर सकूँ तो दोस्तो इस वीडियो में इतना ही अपने फिल मिलेगे next वीडियो में तब तक आप सभी ने घर पे रहो safe रहो कर दो कर दो कर दो कोई कर दो कर दो ई।